एव्रिवान, एव्रिवान, सबसे पहले, we are just going to practice. और प्राक्टिस में सबसे इंपॉर्ड़न ची होती होती है लिस्नेंग की, आपके ब्रेन के अंदर जो भी डेटा है ना उसको बहार निकालो. आप एक कमरे में हैं, आपको अपने कमरे में क्या-к्या देख रहा है, पहले बताओं. आपने कहा इस रूम में एक पंखा है, इसके अंग्लिश बनाओ. इस रूम में एक पंखा है, आओ प्राक्टिस करते हैं. अब आपने कहा कि इस रूम में एक पंखा है एक एसी है एक टेलिविजिन है तीन आइटम आप बता रहा हो तो आप क्या कहोगे अब यहां पर देर इस नहीं बोलना होगा अब आप यहां पर तीन आइटम की बात करिए तो देर आर अफैन एन एसी एंड टेलिविजिन टेलिविजिन इन देस रूम चिकें मैंने कहा यह एक अच्छा रूम है दिस इस गड रूम मुझे यह रहना पसंद है I like to leave here I like to stay here क्या आप इस रूम को रेंट पर लेना चाहते है do you want to take this room on rent नहीं मैं इस रूम को नहीं लेना चाहता no I don't want to take this room मेरे पास already एक रूम है I've already got a room मुझे इस रूम की जर्वत नहीं है I don't need this room एक बार बोलो मेरे साथ I don't need this room because I've already got a room आप कहा रह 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 अभी where are you living right now where are you living right now हम उस hotel में ठहरे हुए है we are staying in that hotel उस hotel का नाम क्या है what is the name of that hotel मुझे नहीं पता I don't know आप उस hotel में दो दिन से रहरो और आपको उस hotel का नाम नहीं पता है you have been living in that hotel for two days and you don't know the name of that hotel आपको उस hotel का नाम पता होना चाहिए you should know the name of that hotel आपको उस hotel का नाम पता होना चाहिए you should know the name of that hotel आपको बोलना चाहिए ज्यादा से ज्यादा You should speak more and more. Come on. You should speak more and more. Come on. बोलने के कोशिस करो, जब तक आप बोल नहीं पाओ. बोलने के कोशिस करो, जब तक आप बोल नहीं पाओ. क्या कहेंगे? Try to speak until you are able to speak confidently. Now, sentence को दियान से देखना सभी. Try to speak until you are able to speak confidently. जब तक आप confidently बोल नहीं पाओ, तब तक बोलने के कोशिस करो. मैंने कोशिस की, जब तक मैं confidently बोल नहीं पाया, I tried to speak. मैंने बोलने के कोशिस की, I tried to speak. जब तक मैं confidently बोल नहीं पाया, until I could not speak confidently. Until I could not speak confidently, I tried to speak. मुझे स्टीज पर आना पसंद है बोलो I like to come on the stage I like to come on the stage मुझे इंग्लिश पराना पसंद है I like to teach English I like to teach English मैं college जाया करता था बोलो I used to go to college मैं वहाँ नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरे पास समय नहीं है I will not go there because मेरे पास समय नहीं है because I don't have time because I don't have time दूसरों के बारे में सोचो क्योंकि आप हमेशा अपने बारे में सोचते हो दूसरों के बारे में सोचो क्या गहेंगे think about others because you always think about because you always think about yourself मैं अपने बारे में नहीं सोचता हूं मैं हमेशा दूसरों के बारे में सोचता हूं I don't think about myself I don't think about myself I always think about others मैं एक selfish or self-centered इंसान नहीं हूं I am not a selfish and self-centered person आप क्या सोचते हो मेरे बारे में क्या कहेंगे English तिंक इस राइट, जो आप बोलते हो वो सही है, वट यू स्पीक इस राइट, एक बार बोलो मेरे साथ, जो आप सोचते हो वो सही है, वट यू तिंक इस राइट, जो आप बोलते हो वो सही है, वट यू स्पीक इस राइट, क्या आपको लगता है जो मैं बोलता हूँ, वो स आपको इसा क्यों लगता है, वो सही नहीं है, मुझे इसा क्यों लगता है, मुझे नहीं नहीं है, आपको क्यों नहीं पता, आपको बोलने की जरबत है, आपको दूसरों के बारे में सोचने की जरबत है, बोलो, you need to think about others, you need to think about others, मैं college जाया करता था, बोलो, मैं college जाया करता था, I used to go to college, मैं English बोला करता था, I used to speak English, English बोलना आसान है, क्या कहेंगे, it is easy to speak English, it is easy to speak English, English पढ़ाना आसान है, बोलो, it's easy to teach English, English, it's easy to teach English, क्या आपको लगता है, English पढ़ाना आसान है, do you think it's easy to teach English, बोलना आसान है, English बुल्वाना बहुत कढ़ीन है, ब्रादर, it's easy to speak English, it's easy to speak English, but English बुल्वाना बहुत कढ़ीन है, ठीक है, it's easy to speak English, but very difficult to make someone speak English, English बोलना असान है, लेकिन किसी को English बुल्वाना बहुत कढ़ीन है, आप बोल ले तो यह अच्छी बात है, लेकिन किसी को बुल्वाई है, तब आपको पते चलेगा, English क्या है, you are able to speak, that's okay, but make someone speak, then you will realize how tough it is, यह कुछ बच्चो का गेम नहीं, it's not a child play, it's not a child play, English बोलना बच्चो का गाम है, English बुल्वाना बच्चो का गाम नहीं, it's easy, it's just like child play to speak English, but to make someone speak English, it's not a child's play, it's not a piece of cake, you know, these two idioms I have used, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ बोले, I want you to speak with me, मैं चाहता हूँ कि आप अपने आपको इंप्रूब करे, I want you to improve yourself, आप सुनते क्यों नहीं हो, why don't you listen, करो जो आपका दिल का है, do what your heart says, मुझे लगता है, मुझे इस बारे में सूचना चाहिए, I think I should think about it, मुझे लगता है मुझे इस बारे में सूचना चाहिए, क्या गएंगे, I think I should think about it, I think I should think about it, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता, I don't know anything about it, मुझे इस बारे में सब कुछ पता है, लेकिन मैं बोलना नहीं चाहता, I know everything about it, but I don't want to speak, I know everything about it, but I don't want to speak, I know everything about it, but I don't want to speak, आप क्यों नहीं बोलना चाहते हैं, बताओ मुझे, Why don't you want to speak, tell me, मैं नहीं बोलना चाहता, क्योंकि मुझे बोलना पसंद नहीं है, I don't want to speak, because I don't like to speak, मेरे पास सब कुछ है, वहाँ जाने के लिए, I have everything to go there, मेरे पास कोई reason ही नहीं है वहाँ जाने के लिए, इसलिए मैं जा रहा हूँ, I have no reason to go there, that's why I'm not going, or you can say, I don't have any reason to go there, कोई तो कारण होगा यहाँ आने का आपका, you must have a reason to come here, क्या कोई कारण नहीं है आपके पास, don't you have any reason to come here, sir, मेरे पास यहाँ आने का एक ही कारण है, मुझे मेरे इंगलिश को इंपरूब करना है, sir, I have only one reason, sir, I have only one reason, yeah, I have only one single reason, ऐसा बोल सकते है, I have only one single reason to come here, is to improve my English, आप इस काम को केसे करोगे, how will you do this work, आप वहाँ केसे जाओगे, how will you go there, आप यहाँ केसे आओगे, how will you come here, मुझे लगता है, यह काम आपके बस की बात नहीं है, I think this work is not your cup of tea, देखो, जब कोई काम किसी के बस की बात नहीं होती, तो इसके लिए के डियम यूज़ोता, cup of tea, जिसे आपने का, यह काम मेरे बस की बात है, तो this work is my cup of tea, यह काम मेरे बस की बात नहीं है, तो this work is not my cup of tea, क्या यह काम आपके बस की बात है, इस दिस work your cup of tea, यह काम आपके बस की बात है, तो कप रहें, इसे करिए, बस की बात होना मतलब cup of tea, जो cup की चाय है, उसके equal होना मतलब बस की बात होना, English सीखना आपके बस की बात है, है okay it is your cup of tea to learn English आपने का सर में हिंदी मेडियम का हूं इंगलिस सीखना मेरी बस की बात नहीं है सर आम स्टुडेंट आफ हिंदी मीडियम बोलो एक बार सर आम स्टुडेंट ऑ हिंदी मीडियम इडिज नौट माय कप आप टी तो लर्न इंगलिश किस ने कहा आप से कि आपके बस की बात नहीं इंगलिस सीखना परसौना इंस्टीट को जोई दो करो देखो तो सही है इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं बनाओ इस दुनिया में सब कुछ पॉसिबल है आप सब कुछ कर सकते हो आप सब कुछ बोल सकते हैं आपको सब कुछ बोलना चाहिए आपको सब कुछ करना चाहिए अगर आप कर सकते हो तो आपको सब कुछ करना चाहिए अगर आप कर सकते हो तो मुझे लगता है आप यह काम कर सकते हो आपको सब कर सकते हो तो आपको सब कर सकते हो तो बहुत मजाता है